हेलो स्टुडेंट वेलकम टुमाई यूटूब चैनल एके एमटी कोर्स आज मैं क्लास नाइन्थ का जो चेप्टर फर्स्ट है नंबर सिस्टम्स उसका एक्ससाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर फाइब बताने जा रहा हूं नंबर फाइब है बोल रहा है कि है रिश्टनलाइज दर डिन्वीन एटर ऑफ फोलोइंग कुछ क्वेश्टन दिये हुए हैं उनके डिन्वीन घाम को रिस्टन आईज करना है थीक आई यह कुष्टन आम पहला करते हैं तो पहला है वरण अपन रूट चैंब इसके तब है denominator को numerator में भी और denominator में मल्टिप्लाई करना है देखिए क्या बोला है denominator को rationalize करने के लिए तो root 7 क्या इसका denominator तो root 7 से दोनों में multiply करेंगे numerator and denominator में यही rationalize का एक प्रोसेस होता है rationalize का मेरे मतलब होता है कि जो denominator में root है उसको हटाना ठीक तो इसको root हटाने के लिए अगर कोई root से multiply करेंगे तब ही तो यह root हटेगा square बनके तो आगे हम rationalize करते हैं तो हमने multiply किया root 7 एक numerator में और एक root 7 denominator में ठीक अब देखते हैं इसका जो result आता है से multiply करेंगे तो root 7 हो जाएगा अब देखिए root 7 into root 7 क्या जाएगा root 7 का square हो जाएगा चुकि square root कट जाते हैं square root यहां से कट जाएगा क्या जाएगा root 7 upon 7 root 7 upon 7 हो गया ठीक अम आगे next question देखते हैं आपको सारे question करना है denominator को दोन में multiply करना है एक numerator में एक denominator में यहां देखिए कुछ changes है यहां sign भी दिया है तो आज यह sign वाला भी एक करके देखते हैं क्या है one upon में root 7 माइनस root 6 ठीक root 6 है यहां sign दिया है अगर sign दिया है तो multiply करते समय आपको sign change कर देना यहां negative है तो अगर multiply करेंगे हम यहां 7 root तो यहां क्या हो जाएगा plus हो जाएगा sign change कर देते हैं ठीक रेसनाइज में अगर sign दिया है तो अगर simply दिया है root 6 दिया यह root 7 तो sign हम चैनल नहीं करेंगे तो यहां क्या जाएगा plus यहां जाएगा root 6 अब denominator में भी करेंगे तो वही चील यहां लिख देता है प्लस root 6 ठीक आई यह multiply करने के बाद देखते हैं तो उपर उपर करेंगे तो क्या आएगा 7 root sorry root के अंदर 7 प्लस root 6 यह हुगा 1 से multiply करने पर वही नमर आएगा अब देखिए यहां पास आप देख रहे हैं कि यहां a minus b है यहां a plus b है ध्यान दिजिएगा root 7 root 7 root 6 root 6 बस यहां different है तो sign का different है यहां minus है यहां plus है अब अगर यहां देखा जाए एक यहां formula लिख देता हूं आपने पढ़ा होगा a square minus b square का formula क्या होता है एक bracket में a plus b हो जाता है और एक bracket में a minus b हो जाता है आपने पढ़ा होगा वही formula यहां यूज करना है एक identity होता है आज़े देखते हैं तो एक में a plus b है एक में a minus b तो इन दोनों को न छोड़कर छोड़कर हम a square और minus b square भी लिख सकते हैं आए लिखते हैं a square मतलब क्या root 7 का square जहां बात कहें root 7 का square minus क्योंकि minus में b square मतलब क्या root 6 का square root 6 का square देखते हैं क्या होता है यह तो numerator का numerator उतर जाएगा ठीक अब denominator में यह खतम हो जाएगा क्योंकि square और root खतम हो जाते हैं एक दूसर सकड़ जाते हैं क्या बच्चा 7 minus 6 बच्चा 7 minus 6 7 minus 6 क्या होँ 1 तो denominator में 1 लगाए चाहना लगाए कोई फर्क नहीं होता है जो आंसर हो जाएगा 7 root 6 upon 1 यह भी लिख सकते हैं या आप ऐसे भी करके लिख सकते हैं बस आपको 1 नहीं भी लगाएंगे तो आपका कोई दिकत नहीं होगा ठीक इसको भी ऐसे लिख सकते हैं अब आईए next question देखते हैं यहां क्या है प्लस sign हैं तो प्लस sign है तो अगर multiply करेंगे तो negative sign हो जाएगा देखिए इससे one अपन रूट 5 अप्लस रूट 2 है multiply करेंगे क्या जाएगा रूट 5-2 ठीक यह हो जाएगा यहां का जाएगा रूट 5-2 यहां माइनस हो जाएगा ठीक क्योंकि साइनचेंज हो जाता है से करते समय म diferentes इसका रिजल्ट देखेंगे तो वन इन्टू हो जाएगा आप यहां वही कंडिशन है a minus b ka whole square a square minus b ka square वह यहाँ a plus b यहाँ a minus b तो हुआ फॉर्मूला हम लगाएंगे तो क्या जाएगा root 5 का square हो जाएगा यहाँ का हो जाएगा root 2 का square हो जाएगा ठीक अब आएए देखते हैं तो यहाँ square root खतम हो जाएगा यहाँ भी square root कट जाते हैं square root कट जाते हैं तो यहाँ हो जाएगा root 5 minus root 2 upon में 5 यहाँ तो 5 बचा यहाँ क्या बचा 2 5 minus 2 क्या जाएगा root 5 minus root 2 नीचल आडिनोमेटर का देखा जाएगा 5 minus 2 क्या जाएगा 3 हो जाएगा 3 ठीक यह हुआ हमारा तीसरे नमर का अंसर अब आगे फोर्थ question देखते हैं जो question number 4 है one upon root 7 minus 2 इसका भी करते हैं रेस्नलाइज तो पहले तो question लिखेंगे one upon root 7 minus 2 ठीक अब रेस्नलाइज करते हैं चुकि sign change हो जाता है root 7 यहाँ का जाएगा plus 2 हो जाएगा फिर upon में root 7 plus 2 ठीक अब देखते हैं one से multiply करने पर वही नमबर आ जाएगा यानि root 7 plus 2 denominator का देखा जाएगा तो वही बन रहा है हमारा a क्या बन रहा है a square minus b का जो होता है a plus b a minus b यही formula इसमें भी लगेगा यह तीनों में जो हमने बताया यह a का ही formula लगना है यह क्या बन रहा है a देखिए यहां root 7 है यहां भी root 7 यहां भी 2 है यहां भी 2 है तो यह a plus b यह निक्या हुआ root 7 plus 2 हुआ a minus b यह निक्या हुआ root 7 minus 2 ठीक अब इसको इस form में लिखते है a square के form में तो क्या जाएगा root 7 का square ठीक यहां minus हो जाएगा अब क्या जाएगा 2 का square ठीक अब देखते हैं उपर वाला वह इसे उतर जाएगा नीचे का देखिए solve करेंगे square root खतम हो जाता है एक दूसरे सिकड़ जाते है क्या हुआँ 7 2 का square 4 अब solve करते हैं root 7 plus 2 क्या हो जाएगा minus हो जाएगा तो यहां का जाएगा 3 यह आपका answer हो गया rationalize का main मतलब होता है जो denominator में root दिया है ना उसको उपर भेजना जैसे देखिए एक example देता हम आए जैसे 1 by root 2 है जैसे 1 by root 2 है ठीक देखते है तो जो root 2 है ना तो इसको root को हटाकर उपर भेजना है हमको यह denominator में root नहीं रखते हमको numerator में root रखना है बस यह rationalize का main मतलब होता है अगर हमारे वीडियो अच्छा लगए हो तो हमारे चनल A.K.M.T. course को सब्सक्राइब करें एक लाइक करें अगर कोई भी कोई question में problem है तो please comment कीजिए मैं उस question को solve करूँगा थैंको जैन जै भारत